एक चींटी जिसको बहुत जोर की प्यास लगी और वो पानी की तलाश में इधर उधर जा रही थी और ढूंढते ढूंढते उसको दूर से एक झरना दिखाई दिया और अपनी प्यास बुझाने के लिए वो झरने के पास गई और झरने के पास ही एक पत्थर रखा हुआ था, वो पत्थर के ऊपर चढ़ी और झरने का पानी पीने लगी। वो पानी पी ही रही थी कि तभी अचानक एक पानी का जोर से बहाव आया और ऐसा बहाव आया कि वो पानी में गिर पड़ी और डूबने लगी। तभी अचानक उसी झरने के पास एक पेड़ था और उस पेड़ पर एक कबूतर बैठा हुआ था। जैसे ही कबूतर ने यह दृश्य देखा तो उसके भीतर में दया भाव आया और उसने चींटी को बचाने के लिए एक पेड़ से पत्ता तोड़ा और चींटी के पास वो पत्ता पानी में गिरा दिया। जैसे ही पत्ता चींटी के पास गिरा कि चींटी तुरंत उस पत्ते के ऊपर चढ़ गई और धीरे धीरे पत्ता बहता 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 जब वो किनारे पर आया तो वो चींटी उस पत्ते से धीरे धीरे नीचे उतर के जमीन पर आ गई और अपनी जान बचाने के लिए उसने कबूतर को धन्यवाद दिया। कबूतर ने कहा, अरे ये तो मेरा सौभाग्य है कि मैं तेरे काम आया, तेरी जान बचाने में सहयोगी बना। जब भी हम दूसरों को दुखी देखते हैं और दुखी देख करके अगर हमारे भीतर में दया भाव आए तो समझ लेना कि हम अच्छे और सच्चे इंसान हैं। और कहते हैं कि कुछ दिनों के बाद उसी झरने के पास एक शिकारी आया और उस शिकारी ने पेड़ पर बैठे हुए कबूतर का शिकार करना शुरू किया। उसने तीर का संधान किया और वो जैसे ही कबूतर पर तीर चलाने वाला था कि तभी वहां पर घूम रही उसी चींटी की नजर उस शिकारी पर पड़ी और उसने देखा, अरे ये तो उस कबूतर को मारने वाला है जिसने मेरी जान बचाई थी। और जैसे ही वो शिकारी तीर छोड़ने ही वाला था कि चींटी तुरंत उसके पास गई और उसके पांव पर जोर से डंक मार दिया। जैसे ही डंक मारा उसने कहा, ओए मां, और उसका निशाना चूक गया और कबूतर बच गया। कबूतर उड़ करके चला गया। थोड़ी देर के बाद जब शिकारी वहां से चला गया तो वो कबूतर वापस उसी पेड़ पर आया और उसने उस चींटी को धन्यवाद दिया कि आज तूने मेरी जान बचाई। तो चींटी ने कहा, अरे इसमें धन्यवाद की कैसी बात, उस दिन तुमने मेरी जान बचाई थी और मुझे खुशी है कि आज मैंने वापस तुम्हारी जान बचा करके अपना फर्ज पूरा कर लिया। हाँ मेरे प्यारे भाइयों बहनों, फर्ज और कर्ज ये हमें समय पर अदा कर लेने चाहिए। ये घटना, ये कहानी हमें प्रेरणा देती है कि अगर हम दूसरों की जान बचाएंगे तो एक दिन वापस हमारी भी जान बचेगी, और अगर हम दूसरों को सताएंगे, दूसरों को तड़फाएंगे, दूसरों को दुखी करेंगे, दूसरों को मारेंगे, हिंसा करेंगे, तो एक दिन हमारी भी हिंसा होगी, हमारी भी पिटाई होगी, क्योंकि हम जैसा देते हैं वैसा ही वापस लौट करके आया करता है। तो अगर हम चाहते हैं कि हमारे जीवन में खुशियां रहे, आनंद रहे, प्रसन्नता रहे, सदा सुख ही सुख रहे, तो उसका सीधा सरल छोटा सा मंत्र है कि अपने ओर से कभी किसी को दुख मत दीजिए, हमेशा औरों को सुख पहुंचाइए, औरों के काम आइए, औरों का सहयोग कीजिए, क्योंकि हम जैसा देते हैं वैसा ही लौट करके आया करता है। तो आज हम संकल्प लेते हैं कि हम हिंसा की बजाय अहिंसा के मार्ग पर अपने कदम बढ़ाएंगे और प्रतिशोध की बजाय प्रेम के मार्ग पर अपने कदम बढ़ाएंगे। याद रखना, दुखी इंसान तो सुखी हो सकता है, लेकिन दुख देने वाला कभी सुखी नहीं हो सकता। दुख देने वाला हमेशा दुखी ही रहता है और सुख देने वाला हमेशा सुखी ही रहता है। तो हम अपनी ओर से सबको सुख पहुंचाएं, सहायता पहुंचाएं, आनंद और प्रसन्नता पहुंचाएं, ऐसे हमारे भीतर में भावना रहनी चाहिए।